कि आप जानते हैं कि इंडिया 2020 तक बुलट ट्रेन चला देगा लेकिन कि आपको पता है कि हमारे मुल्क इंडिया में छे महीने से तीस महीने की अमर के जुमला बच्चों में से नवे फिसद बच्चों को जरूरत के मताबिक खाना दस्तियाप नहीं होता कि आपको ये भी पता है कि हमारा मुल्क दोहजार चौबीस तक पांच ट्रिलियन की एकनौमी बनने जा रहा है कि आपको ये भी पता है कि हमारे मुल्क में हर रात तकरीबन बीस करोड लोग भूके ही सोजाते हैं है ना ये बहुत ही हैरान कर देने वाले आंकडे भै अगर सूपर पावर बनना है तो ये नेगिटिव चीज़े तो होनी ही नहीं चाहिए लेकिन अगर आप गलोबल हंगर इंडेक्स पर हिंदुस्तान की कारकरदगी देखें तो शायद ऐस ए इंडियन सिटिजन हमें शर्म ही आ जाए आदाब आज की इस प्रोग्राइम क्या आप जानते हैं में हम बात करने वाले हैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में पाए जाने वाली भुक मरी की दुनिया में भुग की सुरत हाल के बारे में ग्लोबल हंगर इंडेक्स की ताजा तरीन रिपोर्ट हाल ही में चारी की गई है आए देखते हैं इस रिपोर्ट के चौका देने वाले इनके शापात ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट के मुताबिक 117 कंट्रीज की लिस्ट में इंडिया 102 रैंक पर है जबके सौथ एशिया के दूसरे कंट्रीज में पाकिस्तान 94, स्री लंका 66, नेपाल 73, बंगलादेश 88 और अफ्टानिस्तान 108 रैंक पर है इंडिया एशिया की तीसरी बड़ी एकोनॉमी है लेकिन सौथ एशिया में ग्लोबल हंगर इंडेक्स के मुताबिक वो सबसे पीछे है इंडिया साल 2010 में 95 रैंक पर था और अब 2019 में 102 रैंक पर आ गया है रिपोर्ट में जुनूबी एशिया के हवाले से बताया गया है कि बच्चों को कम खुराख मैसर होने के बाइस उनकी इस आलमी फैरिस्ट में दर्जबंदी एतनी पीछे है इंडिया के हवाले से तकिरा करते हुए इस रिपोर्ट में बताया गया है कि इंडिया के बच्चों की नशौनुमा में कमी का तनासुप तकरीबन 38 फीसद है जबके 6 मन्त से 23 मन्त की उमर वाले बच्चों में से सिर्फ 10 फीसद से भी कम बच्चों को उनकी उमर के लिहाज से मुनासिव घ्रिजा मिलती है जी हाँ ये बात अफसोसनाक है ज्यादा शर्मनाक है कि दुनिया की पांचवी बड़ी एकनॉमी वाला हमारा मुलक इंडिया भुकमरी जैसी सोशल बीमारी में भी औरूच पर है वहीं बात अगर की जाए बंगलादेश और लिट्विया जैसे ममालक की तो ये दोनों ही कंट्रियस इस फैरिस में इंडिया से बहतर है ये बहुत ही अफसोस की बात है कि साल 2015 से हम इस फैरिस में बतदरीच नीचे की तरफ ही जा रहे हैं ग्लोबल इंडेक्स में नीचे होने का मतलब है कि उस मुल्क की आबादी को जरूरी खुराख नहीं मिल रही है बच्चों की अमवाद की शरा ज्यादा है बच्चों का वजन कम है और वो खुराख की कमी का शिकार है मतलब बच्चों की जिस्मानी नशोनुमा सही ढंक से नहीं हो रही है साल 2019 के Global Hunger Index में इंडिया दुनिया के उन 45 कंट्रीज में शामिल है जहां भुकमरी संगीन सते पर है अफसूस की बात तो ये है के हमारे पडोसी ममालिक पाकिस्तान, नेपाल, बंगलादेश और मियानवार भी इस मौमले में हम से बहतर हालत में है Global Hunger Index की 2019 की लिस्ट में लित्विया, बेलारूस, एस्टोनिया, कोईट और तुर्की का शुमार उन ममालिक में होता है जहां खुराख के मौमले में सुरतहाल सबसे अच्छी है हाला के इस साल की रिपोर्ट में कहा गया है के भुकमरी की सते इलाखों के हिसाब से अलग अलग है इसमें कहा गया है के इस साल के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में सौथ एशिया और सौथ आफरिका में भुकमरी की संगीन सते को देखा गया है हमारे मुलक इंडिया एक फूड प्रोसेसिंग मुलक है 1965 के ग्रीन रेविलूशन के बाद से ही इंडिया पैदावार में खुद मुखतार मुलक बन गया था तो फिर अब सवाल ये पैदा होता है के खुद मुखतार मुलक बनने के 50 सालों बाद भी हमारे मुलक इंडिया में अब भी इतनी भुकमरी क्यों है इसी सिलसिले में कुछ हैरत अंगेज फैक्ट हम यहां पेश कर रहे हैं अनाच के पैदावार में हमारा मुलक हर साल रिकॉर्ड बनाता है हर साल पिछले साल के मुखाबले में ज्यादा पैदावार होती है साल 2018 में हमने 281.31 मिलियन टन अनाच की पैदावार की लेकिन इतने सारे अनाच की पैदावार के बावजूद कई इंडियन भूके सो रहे हैं क्यूंकि हमारे अनाच को ट्रांसपोर्ट और उसको स्टोर करने का जो सिस्टम है वो कुछ ज्यादा कारगर नहीं है United Nations की एक रिपोर्ट के मताबिक हम जितना अनाच पैदा कर पाते हैं उसका 40 फीसद तो हम ट्रांसपोर्टेशन और स्टोरेज के दौरान ही खराब कर देते हैं एक और रिपोर्ट के मताबिक जितना खाना हम एक साल में वेस्ट करते हैं उतना खाना United Kingdom साल भर में खाता है एक और रिपोर्ट के मताविक जितने किलो गेहूं हम एक साल में खराब करते हैं उतने किलो का टोटल अनाच आस्ट्रेलिया साल भर में पैदा कर पाता है याद है हर साल फस्दों की कٹाई के बाद बस यही बजा है हमारे मुलक में अनाच के खराब होने की हम को ज़रूरत है एक बہتर ट्रांसपोर्टेशन और अनाच के स्टोरेज सिस्टम की अब मैं आपको एक ऐसी न्यूज रिपोर्ट के बारे में बताने चाह रहा हूँ जो आपको और भी हैरत जदा कर देगी हमारे मुलक में करोडों लोग हर राद भूके ही सो जाते हैं लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने अपने ही मुलक में रह रहे शहरीयों का तो नहीं बलके गहर ममालिक की अवाम का ज्यादा ख्याल रखने की ठानली है दरहसर रिपोर्ट के मताबिक इंडियन फूर्ड डिपार्टमेंट ने मिनिस्ट्री ओफ एक्स्टरनल अफेर्स को एक लेटर लिखा है जिसमें उसका कहना है के हमारे पास बहुत सारा खाना है जो के वेश्ट हो सकता है इसलिए क्यों न हम इनसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इस अनाच को उन ममालिक को डोनेट कर दें जिनके यहां अनाच की कमी है है ना अजीब सी बात हमारे मुलक में इतना खाना बचरा है के उसके खराब होने के डर से इसलिए हम उसे डोनेट करने की सोच रहे हैं जबके हमारे ही मुलक में हर रात तकरीबन 20 करोड लोग भूके ही सो रहे हैं तो अब हमको यहां वो कहावात याद दिलाने पर मजबूर होना पड़ रहा है के चैरिटी बिग इंस आठ हो ताके हमारे मुलक का एक भी आदमी भूका ना सोए क्यों जब पेट में खाना ही नहीं होगा तो सूपर पावर बन कर करेंगे क्या आज की इस प्रोग्राम में बस इतना ही उमीद करते हैं कि आपको यह प्रोग्राम जरूर पसंद आया होगा नीचे कॉमेंट बॉक्स में लिख कर आप हमें अपनी राय जरूर दें और बीबियन के ऐसे ही दिल्चस प्रोग्राम और तरजातरीन न्यूज देखने के लिए यूट्यूब और फेस्बुक पर हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें देखते रहिए बीबियन चानल झाल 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 झाल